सबसे पहले आप ये समझेए कि आरले एक्चुल में बंदा कैसे है या इसका बनाने का प्रोसेस या रूल नियम क्या है सबसे पहले समझते हैं सम से सम तब एक्चुल में यह है डेर मातरा जो कि एक मातरा में डेर मातरा आती है तो जाहिर से बात है कि वो अपने समय पर समाप्त नहीं होगी एक अवर्टी में डेर गुन डेर गुना मातराएं आएंगी जैसे रूपकताल अगर एक से साथ में एक से साथ हम बोलते हैं तो वो बराबर की लाए कही जाती है तो जब भी एक मात्रा में अगर डेर मात्रा बोलेंगे तो जाहिर सी बात है कि एक रूपकताल का पूरा मात्रा और फिर रूपकताल को आधा बाटेंगे तब यानि देर आवर्तन लगेगा एक आवर्तन में जो की सम से सम तक को खतम करना नहीं हुआ सम से सम तक करने के लिए अब जब एक आवर्ती में देर आवर्तन लग रहा है तो आप दो आवर्ती में तीन आवर्तन, तीन आवर्तियां मिलेंगी तब जाकर यह सम से सम तक खतम होता है अब इसको ग्राफ की मदद से समझते हैं जैसे यह हो गया रूपक ताल का तीन आवर्थी का हिस्सा आपको लेने पड़ेगी एक से साथ, एक से साथ, एक से साथ तीन बार और जो इसका बेस चलेगा वो दो अवर्थी का होगा एक से साथ, एक से साथ यह कुछ अजीब सा मैथ है कि बेस जो है आपका वो एक से साथ, एक से साथ यानि टोटल चौदा मात्रा इसका अगर लिया जाए तो चौदा मात्रा और बोलने के लिए जो मूँ से चलेगा मात्राएं वो एक से साथ, एक से साथ, एक से साथ, तीन बार यानि 21, चौदर में कितना फिट हो रहा है आपका 21 अब इसमें बेस क्या हुआ, बेस है, जो चीज आप हाथ से ताली देते हो वो आपका बेस है, जो बराबर लह से चलते रहेंगे और जो उपर की मात्राएं दिखा रही है, वो आपको मूँ से बोलना है, मूँ से उचारन देना है वैसे ही लिपी बद में जो उपर की मात्राएं लिखी होंगी, वो आपका बेस हुआ ठीक है, वो आपकी मात्राएं हुएं अब उस मात्राओं में कितने मात्राएं आ रहे हैं यह उपर का जो चल रहा है वो है जोसे बेस आपका यह हो गया और मात्राएं इसके नीचे लिखे जाएंगी तो बेस आपका होगा 14 7 7 14, दो आविर्ती आएगा और जो उसमें मात्राएं लिखे जाएंगी मतब एक मात्रा में कितनी मात्रा एक मात्रा में देर मात्रा तो देर मात्रा होने की वज़़ से यह तीन बार आएगा आरलाय लिखते कैसे हैं देर मात्रा के लिए हर मात्रा के बाद एक औगरह लगाना इसे कहते हैं आगर, हर मात्रा के बाद एक और हो, ठीक है, अब आचा है तो वो एक हो, या तीतीना हो, या धादिन्दिन्दा हो, मतलब हर मात्रा के बाद हमें एक एक औरह देते जाना है, मतलब एक उसका साथ ही दे देना है, और फिर उसको, जो भी ओगरा लगाया है, उसको भी काउंट करते हुए, तीन को एक बनाना है, तीन को एक, चाहे वो ओगरा हो, या मत्रा हो, सब पूरे को काउंट करेंगे, ओगरा को भी नहीं छोड़ेंगे, जैसे एक, दो, तीन, ये एक मत्रा हो गई, फिर एक, दो, तीन ये एक मात्रा मानी जाएंगी अब आप यहाँ देख रहे होंगे कि ती, ती, न, कुछ ऐसे आया है मतलब एक जो आया उसमें आप देख रहे हैं कि दो मात्रा हैं सामील हो गई और एक अगला जो देख रहे हैं उसमें देख रहे हैं कि एक ही मात्रा आई हैं बाकी दो और है कुछ इसे हिसाब से यह बढ़ता है जिस वजह से इसका जो बेस है कि जो बेस चलेगा वह 14 मात्रा का और मुझ से जो चलेगा वह 21 मात्रा का तब ही तो वह बड़ाबर बढ़के समसे सम मिलेगा अब यहां पे अगर आप बीच से ठीक है एक ही अवरती अब कोशन क्या है कोशन यहां चेंज हो गया सम से सम तक नहीं अब कोशन है कि एक अवरती में आरलै लिखें एक आवरती में आरलै अब एक आवरती में आरलय किसकी, रुपक ताल की, ठीक है, रुपक ताल की, एक आवरती में आरलय क्या हो तो यह आपको पता है, कहां जाके समाप्त होगी, ती ती ना को जब हम बाटेंगे ना, ती ती ना, धी ना, धी ना ये कुछ हैसे संख्या है, जो already 7 है, 7 को बाटना मुस्किल होता है, लेगिन आसान इसलिए हो जाएगा न, क्योंकि जब आउग्रह आप लगाएंगे इसमें, तो ये 14 में बदल जाता है, 7 पहले से रहें, और 7 ही आउग्रह लगेंगे, तो 14 हो गया, और 14 को जब हम बाटेंग तो इसका आधा कहां तक आएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, अब जो ये 7 मात्राइं आई, इधर, इन 7 को हटाना हो, क्योंकि अगर आपका जबाब आपको देना है, कि एक अवर्ति में आपको आरले लिखनी है, तो ती, ती, ना, धी, उसका भी एक औग्रह गायव हो जाएगा, क्योंकि डेर आवर्ति आएगा, आपका बेस जो है, बेस अगर एक अवर्ति उठाते हैं, तो आपके डेर आवर्तान आएगे, जो कि 7 मात्रा ये पूरा, और इसमें से जो 7 को आप 14 बनाएगे, ठीक है, उसका 1, 2, 3, 4, पूरी तरह से 4 और 3 और जाएगे, एक तरह से कहा ज इस हिसे में आएगे, लेकिन एक्चुल में हम मात्राओं को बिलकुल खंडित नहीं कर सकते हैं, बोलते टाइम या उच्यारित करते टाइम, लिखते टाइम भी हम धी को क्या करेंगे, अब ऐसा तो नहीं कर सकते हैं कि धो अलग लिखेंगे, और इसकी बड़ी की मात्रा अ को उसको दीपेंद करता है कि वो कौन सा लैगा तो आपको अगर एक अमर्ति में कोई पूछे तो रुपक ताल का डेर आवर्ता नाएगा एक आवर्ती में डेर गुन आर ले ठीक है ये जवाब होना चाहिए और सम से सम तक लाने के लिए आपको तीन आवर्तिया लगेंगी साथ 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 यानि टोटल 21 मात्रा अब जो ये डबल करने के बाद ये 21 हो जाएगा आपका 42 और 42 में 42 को तीन से डिवाइट अब जब करेंगे तो आपको मिल जाएगा क्या 14 मिल जाएगा ठीक है ना 14 मिल जाएगा तो जहिर सी बात है 14 यानि रूपक ताल को दो बार लिखेंगे तो 14 आपका एगा 7 मात्रा 7 मात्रा तब जाकर ये आडले को आप बाट पाएगे आडले रूपक की आडले किसकी रूपक ताल की अब तीन बार बिना कुछ सोचे समझे थोड़ा सा दूड़ी दे कर क्योंकि एक एक आगरा भी लगाना तीन बार आपने लिख लिया जैसा कि मैंने सुरू में ही समझाया था कि आपके तीन जो हैं मात्रा लगेंगी अब बेस दो चाहिए बेस मतलब उसके मात्रा लगाएंगे नंबर लगाएंगे वो बेस आपका है तो तीन बार आपने लिख लिया एक बार कंफर्म भी कर लिजिए ती तीना धीना धीना कोमा अपने पहचान के लिए कि एक अवर्ती पूरा हो गया है अब सब में एक-एक उग्रह दे दीजिए मतलब एक इनका साथ ही दे दीजिए आरले बनने के लिए अब हम बिना कुछ सोचे समझे सबको तीन तीन में घहरेगा अग्रह को भी किनना होगा एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन इस अग्रह को काट ले अच्छा रहेगा क्योंकि सारी चीजिए एक जबा मिलेंगी और इस ना को हम उठा के ले जाते हैं इदेर ताकि साड़ी चीज़े सही जगा पे समझ में आप अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि तीन-तीन में घेर लिया गया है अब देखते हैं कि बेस जो हमारा था वो सही पड़ा है कि नहीं पूरे चौदा मात्रा आने चाहिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, इग्यारा, बारा, तेरा जोगर पॉर्फेक्ट एक, दो, तीन, विभा कर लेते हैं एक, दो, एक, दो, तीन, एक, दो, एक, दो मात्रा आने लगाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ये हुई आपकी प्रूपक ताल की आरल है, हमने चिन छोड़ा है, सम, दो, तेन, सम, दो, तेन, ये ताल सम की मात्रा जो सुरू होती है, वो खाली से होती है, इसलिए हमने जीरो लगाया है, ओकी? ये खाली से होती है, जो, ये झाली से है चुण अवाया है, ये जो, ऊटना सूपष, जो, ये बातान की मात्रा जो, एashing ध county आरल उो, ये सुरू है वोसी जार